धन्यवाद आज कहीं दिन में आये मकवरी सिद्धी बाच्चीत भी किसान उसा हो जाए हम हैं यहां पर गाजीपूर बोर्डर पर एक अफवा पड़ी तेजी से चल रही कि सरकार ना बात मान लिद किसान घर जा रहे देखो ना कोई किसान घर जा रहा हैं किसान यहीं पर हैं कुछ एक कोई से भी बोर्डर हो लेकिन अफवाद दो दिन सा बड़ी तेज घूमरी अभी एक समश्या का समादान हुआ वो समश्या है जो तीन काले कानुन थे उसका समापन हुआ दूसरी थी जो बिजली अमेटमेंट बिल था उसक से ग्यारा महिने पहले करी एक पुराली वाले पर भी ग्यारा महिने पहले ही बात्चीत हुई अब भी उड़ने सपश्का और उसी टाइम पर MSP की बात्चीत चली थी तो अभी तीन चीज़ें हुई तो एक चीज़ बाकी है MSP बहुत लोग और प्रेस में एक खबरे चलवाते हैं कि MSP नया कोश्चन है MSP नया सवाल नहीं है MSP तो बहुत पुराना सवाल है जो MSP पर गारेंटी कानून बने इसी के तहित एक 2011 में कमेटी बनी थी जिसमें आज के परधान मंत्री उस टाइम के मुख्य मंत्री जी होते थे वो उस कमेटी में थे उन्हें अपनी रिपोर्ट दी थी 2011 में जब गुजरात के मुख्य मंत्री थे के MSP पर गारेंटी कानून बनना चाहिए आज यह परधान मंत्री हैं उस कमेटी की रिपोर्ट को लागू कर दो नहीं कमेटी की जोरती नहीं है इसी के बीच में जो घटना करम हुए करीब 300 के करीब टेक्टर को नुकसान हुआ और आज भी जो कुछ जानकार हैं के डेड़ सो के आसपास टेक्टर दिल्ली के अलग अड़ा क्या होगा जो हर्यान आज हर्यान में करीब 55,000 के आसपास लोगुकर मुक अनुकदम वह वापसी और जब तक मुकदम सी नहीं तो यह किसान घर नहीं जाएगा हम हर्याने को छोड़गे किसी सूरत में घर जाने वाले हैं नहीं उत्तर परदेश के मुकद में हैं उत्रा खंड के मुकद में हैं बना पूरे देश भर के आंदोलन के दोरान के जो मुकद में हैं यह जो सारे सवाल हैं यह सारे सवाल इसलिए हैं कि उस टाइम पर यह बाचीत फूई थी कि आंदोलन इन चार चिज़ों पर आंदोलन खतम हो जाएगा और आगे एक कमेटी बना लेंगे जो भारे सरकार समय समय पर वह कमेटी बाचीत करती रहेगी वह कमेटी बना दो उसकी बात नहीं कर रहें कल यह सीड भी लेक आएगे तो आंदोलन क्या दुबारा फेर आएगा यह कल पैसे साइड भी लाएगे तो क्या किसान फेर दुबारा आएगा किसान क्रेडिट कार्ड पर क्या होना चाहिए उसका एक बड़ा सवाल है किसान क्रिडिट कार्ड एक दिन के लिए पैसा जमा करो एक लाग रुपे जमा करने पे दस जार रुपे देने पड़ता है बैंक और जो वहाँ दलाल होते हैं उनको क्या ऐसा नहीं हो सकता कि किसान जो उसका ब्याज है वो जमा करते हैं उसका केसी सी रिनीवल हो जाए यह बहुत से सवाल सरकार उसे करने हैं वो सवाल होंगे जब कमेटी बन जाएगी MSP यह लिख्या हुआ है कि काले कानून वापस लो MSP पर कानून बनाओ मुलब सरकार धोके में रख रही अभी काले कानून तो वापसी होगे इस पर कमेटी नहीं बनाना चाहते जोन सी चीज को हम कहरेगे इस पर कमेटी बना दो आप उस पर कमेटी नहीं, उस पर कानून नहीं, कमेटी कह रहे हैं कमेटी, कमेटी बनेगी जब कानून बन जाएगा उसके बाद में कमेटी बनेगी, ये कह रहे हैं कि पहले कमेटी बना दो, कमेटी की बात तुम्हें उलजाना चाहते हैं, कमेटी बनेगी कानून बनने के बाद म में वो कैसे लग होगी मेस पी यह सारे सवाल है गाउं के लोग अपना तयार रहे भई अफ़ाएं फैलरी है पूरी लोग को दिखाएंगे भी के लोग गाउं में जाने लगे गाउं में कोई नहीं आ रहा अब जो लोग भी हैं अब फाइनल मैच होना है फाइनल उसकी तैयारी करके अपने आ जाओ अब अपने मौर्चों पर हो हर्याना और दूसरे स्टेट है मुकदमे हैं अभी 55,000 सजाद है इन्हें मुकदमे के हार को कोई घर पर नहीं ले जाना चाहता यह मुकदमों की प्रोपरिट्री भारत सरकार के इसी को देखा जाएंगे और हमने पिछले 35 साल से अंदोलन में यह देख्या है कि जब भी कोई समझोता होता है वे मुकदमे और वे समचिज्यों पर समझोता होता है भारत सरकार आज भी बात करने को कोई तयार नहीं है क्या बगेर बातचीत के यह अंदोलन समाप्त हो जाएगा क्या किसान कभी भारत सरकार से फिर बातचीत नहीं करेगा और सरकार सपश्ट कर दे के दिल्ली के दरवाजे किसानों के लिए बंद है तो क्या गाओं के लोग भी सरकारों के लिए दरवाजे बंद कर ले ये सरकार को जबाब देना है हम आंदोलनों का समाधान चाथते हैं एक साल से ज़्यादे किसानों को हो गया पंजाब के लोग चार महिने पहले से पंजाब के बोर्डूरों पर बठे विये थे आंदोलन संगर से समाधान की तरफ जा रहा इसमें जालसाजी सरकार ना रच है सब समझते हैं हम आप बैठके बाचीट टेवल पर अगर करना चाते हो तो ये किसान तयार है दोका धड़ी नहीं ओन टेवल पर हम बैठके बाचीट करेंगे ये आंदोलन जब ही खतम होगा ये देश का किसान किसी बहकायों में बता है कि आंदोलन समाप्त हो रहा है SKM था है और रहेगा ये SKM को तोड़ फोड़ने की बात करते हैं ये आखरी पत्ता सरकार के पास में है वाखरी पत्ते पर सरकार खेलना चाती है ये दो दिन होर अफ़वा बड़ी तेजी से चलेगी चाहतारिक को SKM की मीटिंग है उसमें पूरी आगे की रणिती हम तेह करेंगे किसी भी आफ़वाउंग पर आप ध्यान न दे अपने बॉर्डरू पर ध्यान दे अपना कपड़ा कंबल लेका बॉर्डरू पर आवे और अब यहनी के आएर दो दिन रुख गेर फिर चलेगे में गहूं बोया हूं अब कम से कम 10-15 दिन के लिया आज आए चार तारिक में जो फैसला होगा वो फैसला होगा अगय कि क्या निरन्या होगा उसके बाद में लेंगे अपने मोर्चु पर अपने मोर्चों को अपने आप संभालो आपका बहुत बहुत धन्यवाद जो लोग भी से जुड़े हुए हैं उन सब का हमारा बहुत पहले बोर्ड लगे हुए है एक गलत फफ़ा फैलाते हैं कि MSP आब आया MSP आब मिलेगा आया तो बहुत दिन से रहा सस्ते में आज बहुत दिन से आप करीद रहे हो व्यापारियों को सस्ते में आज मिलता रहें आम जंता को महेंगे में आज मिलता आटा मिलता रहें यह इसलिए कानून लेका आ रहते हैं इसलिए MSP पे कानून नहीं बनाना चाहते हैं सब का धन्यवाद हम यहां पे हैं सारे मोर्चों पर यहीं पर ही रहेंगे सब जग आत झाल